नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से सादा ब्लाउज कटिंग एंड स्टिचिंग। ये जो कपड़े बचे हुए हैं उसमें से आज मैं आपको सादा ब्लाउज बताऊंगी। तो देखिए, जो छोटे-छोटे हमारे पास टुकड़े होते हैं और वो कपड़ा हमें पसंद है, कॉटन का कपड़ा है, अच्छा कपड़ा है, तो उसमें से हम ब्लाउज कैसे बनाएं। तो देखिए, ये मेरे पास ये कपड़ा था तो मैंने सोचा कि इसमें से मैं आपको ब्लाउज बताऊँ। देखिए, एक इस तरीके से है, इस तरीके से है, ये टुकड़े हैं। जो बचा हुआ कपड़ा है उसमें से हम ब्लाउज कैसे बनाएं, तो ये मुझे अच्छा लगा कि मैं आपको इसके बारे में बताऊं। यहाँ पे देखिए, तो देखिए सबसे पहले तो हमारा जो छोटा बड़ा हो रहा है उसको सही करेंगे। यहाँ पे ये इतना कपड़ा ज़्यादा है, इसको निकाल लेंगे। उसके बाद हम कपड़े को डबल करेंगे। ये कपड़ा हमने डबल कर लिया। अब कपड़ा हमने डबल कर लिया। अब हमारा जो ब्लाउज है उसका नाप लेंगे हम चेस्ट का। अब देखिए, इसकी जो चेस्ट है वो है तेईस, पीछे का जो पल्लर है वो तेईस इंच है। अब इसकी लंबाई, यहाँ पे ब्लाउज की जो लंबाई है वो पंद्रह इंच है। शोल्डर हम अपने हिसाब से लेंगे क्योंकि इसके जो शोल्डर है वो अच्छे नहीं है। यहाँ पे देखिए ज़्यादा चौड़ाई है। अब देखिए हमें क्या करना है, जो हमारी लंबाई है तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे डेढ़ इंच ले लेंगे जो हमारा तुरपाई में सिलाई में जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हम अपनी लंबाई ले लेंगे, जितनी भी हमारी लंबाई है चौदह या पंद्रह, उतनी हम लंबाई लेंगे। अब शोल्डर देखिए हम यहाँ पे छः इंच लेंगे, आरुमल छः इंच। अभी हमने चौखूटा निशान बना दिया। अब देखिए, जैसे हमने पीछे का पल्ला जो नापा वो तेईस इंच था, तो इस तरीके से तेईस इंच को डबल करेंगे और यहाँ पे रखेंगे इंची टेप को, और यहाँ पे हमें गोलाई, यहाँ पे देखिए कितना दूर है, आधा इंच का। अब हमें गुंजाइश लेनी है एक इंच, ये हो जाएगा हमारा सिलाई के लिए। अब गले की चौड़ाई हम ज़्यादा नहीं लेंगे, दो इंच लेंगे। गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे आठ इंच लंबाई ले रही हूँ गले की। चौकूटा निशान, उसके बाद गोलाई। अब पीछे की प्लेट का जो निशान लगाएंगे वो लगाएंगे हम यहाँ पे छः इंच पे, क्योंकि इसकी जो चौड़ाई है वो ज़्यादा है। अब सबसे पहले हम अपना पीछे का पल्ला निकालेंगे।
अब ये पीछे का हमारा बराबर आ गया। अब हम आगे का निकालेंगे। यहाँ पे जो डबल कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हम बाजू निकाल लेंगे, तो यहाँ पे इसको काट लेंगे। ये बाजू के लिए हो जाएगा हमारा। अब ये कपड़ा बचा है, इसमें से हमें आगे का पल्ला निकालना है। इसको हमें ऐसे करके डबल करना है। डबल करके अपना जो पीछे का पल्लर है इसको ऐसे रखेंगे कि चौड़ाई बराबर है कि नहीं, तो यहाँ पे चौड़ाई बराबर है। अब यहाँ पे जो कपड़ा है उसको काट लेंगे। यहाँ पे इस तरीके का एक कपड़ा है, ये कटा हुआ है और यहाँ से इसको हमने इस तरीके से देखेंगे। अब इसके ऊपर हम अपना पीछे का पल्लर रखेंगे। जो कटा हुआ कपड़ा था वो कटिंग में निकल गया, ये देखिए। अब आगे का जो गला है उसकी लंबाई हम छः इंच लेंगे। अब पीछे का पल्लर हटा लेंगे। आगे की साइड हम यहाँ पे आधा आधा इंच कटिंग करेंगे क्योंकि आगे की साइड झोल आती है। अब देखिए, अब हम इसमें तीरे का निशान लगाएंगे। तीरे का निशान हम यहाँ पे चौदह इंच पे लगाएंगे क्योंकि चेस्ट है वो हैवी है। एक इंच यहाँ पे लेंगे और इसको भी हम शेप में अच्छे से यहाँ से हमें अच्छे से कटिंग करनी है तीरे की। अब यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको काट लेंगे और अब लगाएंगे हम इसमें टक्स का निशान। तो टक्स का निशान हमारा यहाँ पे दस इंच पे आएगा। अब जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो जैसे हमारा तेईस इंच था पीछे का पल्लर, तो इसको ऐसे डबल करके यहाँ पे ऐसे, ये हमारा फिटिंग का कपड़ा हो गया। अब हमारी जो बीच की प्लेट है वो इस तरीके से आएगी, एकदम बीच में। अब दो इंच की दूरी रखेंगे, दो इंच की दूरी। अब यहाँ पे एक निशान, जो दस इंच पे निशान लगा हुआ है यहाँ पे लगा लेंगे एक निशान और कैंची का कट लगा लेंगे। इससे क्या है, दोनों साइड हमारे निशान बराबर आ जाएंगे। ये हो गए हमारे आगे के दोनों पल्लर, ये देखिए। अब देखिए यहाँ पे हमारा एक तीरा है वो कटिंग का इस तरीके से है। तो यहाँ पे जो हमारे टुकड़े हैं इसमें से हम अपना तीरा निकाल लेंगे। ये जो कपड़े बचे हुए हैं, एक तीरा हमारा जो कटिंग का है ये सही है, इसको ऐसे रखेंगे।
अभी हमारे दोनों तीरे आ गए। अब यहाँ पे जो कपड़े बचे हुए हैं वो हम गले पे यूज करेंगे, जैसे गले की पाइपिंग, हुक वाली पट्टी और एक कपड़ा है जो मैंने बाजू के लिए कटिंग में से ही बचाया, आपको बताया था ना। अब देखिए यहाँ पे जो लंबाई है वो छः इंच है और चौड़ाई है वो है उन्नीस इंच, तो इसकी जो चौड़ाई है वो कम है। तो हम क्या करेंगे, इसको हमें ऐसे करना है इस तरीके से, या फिर हम इसको ऐसे भी करके नीचे की साइड यहाँ पे एक चिरैया भी लगा सकते हैं अगर हमारे आरूमल में कपड़ा कम पड़ेगा तो। अगर कपड़े की चौड़ाई कम है तो हम इस तरीके से भी इसको डबल करके यहाँ पे पट्टी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे और कटिंग का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे लेंगे हम चार इंच और इसको हम देखिए इस तरीके से कम करते हुए ऊपर की साइड लेके जाएंगे। ये हमारी बाजू हो गई। अब देखिए आसान और सरल तरीके से जैसे हमारे जो बचे हुए कपड़े होते हैं उसमें से हम कैसे ब्लाउज बना सकते हैं। तो मैंने ये ज़रूरी समझा कि आपको ये आइडिया पता होना चाहिए कि जब हमारे पास कपड़े बच जाते हैं तो हम उसमें से कैसे ब्लाउज बनाएं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।